नमस्कार। APAR form भरने की अंतिम दिनांक 31 जुलाई से 31 अगस्त कर दी गई है और इस फॉर्म को भरते हैं तो जो सबसे बड़ी समस्या है हमारे सामने वो ये आती है कि हम रिपोर्टिंग, रिव्यू और जो एक्सेप्टिंग ऑफिसर है वो कैसे भरें। वीडियो को अगर ध्यान से सुनते हैं तो आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा, first grade, second grade, third grade. और इसके साथ ही यहाँ ग्रामीण क्षेत्र और शहरी क्षेत्र के हिसाब से 10 पॉइंट दिए गए हैं, प्रत्येक को बताऊंगा, ध्यान से सुनिए। नंबर एक, जो कर्मचारी राजकीय माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालय में कार्यरत हैं, समस्त तृतीय श्रेणी, लेवल फर्स्ट, सेकंड, पुस्तकालय, सभी थर्ड ग्रेड, यानी राजकीय माध्यमिक और उच्च माध्यमिक में जितने भी तृतीय श्रेणी अध्यापक हैं ये उनके लिए है पहली लाइन। Reporting officer संस्था प्रधान है, समीक्षक अधिकारी मुख्य ब्लॉक शिक्षा अधिकारी हैं सीबीओ साहब, और स्वीकर्ता अधिकारी जो आपके हैं, स्वीकारकर्ता अधिकारी जो आपके हैं एक्सेप्टिंग ऑफिसर जिला शिक्षा अधिकारी मुख्यालय माध्यमिक हैं। देखिए, अगर आप इसको लाइन टू लाइन फॉलो करते हैं तो ही आपको ये समझ में आएगी। अब देखिए, ये जो, जो था, जो सेकेंडरी हायर सेकेंडरी विद्यालय में कार्यरत थर्ड ग्रेड है उनके लिए है। दो नंबर बिंदु जो है राजकीय प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक विद्यालय में कार्यरत ग्रामीण क्षेत्र में जो तृतीय श्रेणी अध्यापक हैं उनके लिए है। तो आपका जो Reporting officer है वो रहते हैं पदेन पंचायत प्रारंभिक शिक्षा अधिकारी, और आगे दे रखा है, आप स्क्रीनशॉट लेते रहें। तीन नंबर जो है राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय में कार्यरत शारीरिक शिक्षक है तृतीय श्रेणी, ये भी तृतीय श्रेणी के लिए, पहला दूसरा तीसरा सभी तृतीय श्रेणी के लिए हैं, लेकिन जो फर्क है वो समझ लीजिए। फिर इनके लिए Reporting officer है सीबीओ मुख्य ब्लॉक शिक्षा अधिकारी, और लास्ट एक्सेप्टिंग है जिला शिक्षा अधिकारी मुख्यालय। चार नंबर बिंदु फिर से शहरी क्षेत्र के तृतीय श्रेणी अध्यापकों के लिए है। पाँच नंबर बिंदु राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय में समस्त शारीरिक शिक्षक जो शहरी क्षेत्र में है उनके लिए है। छः नंबर बिंदु राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय में कार्यरत समस्त वरिष्ठ अध्यापक। पाँच नंबर तक तृतीय श्रेणी के लिए था, सभी शहरी और ग्रामीण का फर्क है, सेकेंडरी और प्राइमरी का फर्क था। और अब बात करते हैं छः नंबर बिंदु की, राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय में कार्यरत वरिष्ठ अध्यापक ग्रामीण क्षेत्र के लिए, तो इनके Reporting officer होते हैं पदेन पंचायत प्रारंभिक शिक्षा अधिकारी, और रिव्यूइंग ऑफिसर होते हैं मुख्य ब्लॉक शिक्षा अधिकारी। एक्सेप्टिंग ऑफिसर होते हैं संयुक्त निदेशक संभाग। सात नंबर बिंदु है शहरी क्षेत्र में जो विद्यालय हैं उच्च प्राथमिक और उनमें वरिष्ठ अध्यापक है उनके लिए। आठ नंबर बिंदु है राजकीय माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालय में कार्यरत समस्त वरिष्ठ अध्यापक।
ये उनके लिए वरिष्ठ अध्यापक के लिए आठ नंबर बिंदु। पहला नंबर बिंदु था तृतीय श्रेणी अध्यापकों के लिए राजकीय माध्यमिक और उच्च माध्यमिक में, और आठ नंबर बिंदु राजकीय माध्यमिक और उच्च माध्यमिक में वरिष्ठ अध्यापकों के लिए। ये फर्क है, थोड़ा देखिएगा। और नौ नंबर बिंदु है राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय में कार्यरत समस्त व्याख्याता। व्याख्याता के लिए जो नौ नंबर बिंदु ही दिया गया है, जो फर्स्ट ग्रेड हैं उनके लिए नौ नंबर बिंदु ही दिया गया है। ध्यान से देखिएगा, स्क्रीनशॉट भी ले लीजिएगा। और दस नंबर बिंदु दे रखा है प्रधानाध्यापक और प्रधानाचार्य के लिए। तो ये थी इसकी टेबल, आप स्क्रीनशॉट लेकर पॉइंट टू पॉइंट ध्यान से देखते हैं तो भी समझ में आ जाएगा। शहरी और ग्रामीण का फर्क है और प्रत्येक के लिए पोस्ट दी गई है। आप सबसे पहले ये सिलेक्ट कीजिए कौन सी रो में आते हैं, उसके बाद ये इजीली समझ में आ जाएगा। चैनल से जुड़े रहें, वीडियो को सभी ग्रुप में शेयर करें। इससे संबंधित कोई भी समस्या आती है तो एसएमएस करें। चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। धन्यवाद।